हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम लेकर आए हैं जो ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट से जो परिचालन विभाग का जो MCQ हमने चालू किया है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, उसका जो सीरीज है उस सीरीज का सेट नंबर टू। और आज हम लेंगे क्वेश्चन नंबर 51 से 100 तक, यानी इक्यावन से लेकर 100 तक। आज भी हम 50 क्वेश्चन लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, लोको पायलट को कार्य पर आने के कितने घंटे पहले मादक द्रव्य का सेवन नहीं करना चाहिए? यह जी एंड एस आर के चैप्टर नंबर टू में लिखा गया है। चाहे रेलवे कर्मचारी कोई भी हो, आठ घंटे पहले उसे मादक द्रव्य का सेवन नहीं करना चाहिए। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, आठ घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे फिफ्टी टू। फिफ्टी टू का क्वेश्चन है, लोको पायलट के पास यदि डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया हो चश्मे के कितने सेट होने चाहिए? How many set of spectacles should the loco pilot have if prescribed by doctor? Doctor के पास अगर निर्धारित किया गया है तो लोको पायलट के पास दो सेट चश्मे का होना चाहिए। इसका आंसर है बी। अन्य रेलवे कर्मचारी के लिए भी यह लागू है जिनको चश्मा निर्धारित किया गया है, दो सेट उनके पास चश्मा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 53, ऑन ड्यूटी स्टेशन मास्टर को मौसम चेतावनी संदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? Weather warning message is given to the on duty station master by whom. यह सेक्शन कंट्रोलर यानी खंड नियंत्रक के द्वारा स्टेशन मास्टर को यह दिया जाता है। इसका आंसर डी ऑप्शन है, खंड नियंत्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 54, M A U Q multi aspect upper quadrant signal व्यवस्था में ब्लॉक ओवरलैप कितना होता है? Multi block overlap in M A U Q signalling system. तो ब्लॉक ओवरलैप जो है ये मल्टी एस्पेक्ट का बताया गया है, तो इसमें 180 और 120 होता है। तो ब्लॉक ओवरलैप होता है जो 180 होता है और 120 जो है सिग्नल ओवरलैप होता है। तो यहाँ ब्लॉक ओवरलैप पूछा गया है, इसलिए यहाँ आंसर डी होगा 180 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 55, बुलावा सिग्नल किस सिग्नल को छोड़कर किसी भी रोक सिग्नल के नीचे लगाया जा सकता है? Calling on signal may be placed below any stop signal except which. अंतिम रोक सिग्नल, प्रथम रोक सिग्नल, आउटर सिग्नल, सभी। यानी यहाँ क्या है, 55 को जो आंसर है वह अंतिम रोक सिग्नल के नीचे जो है कॉलिंग ऑन सिग्नल को नहीं लगाया जा सकता है। प्रथम रोक सिग्नल के नीचे लगाया जा सकता है, आउटर के नीचे लगाया जा सकता है, स्टार्टर सिग्नल के नीचे लगाया जा सकता है, लेकिन लास्ट स्टॉप सिग्नल के नीचे कॉलिंग ऑन नहीं लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 56, 56, अर्ध स्वचल, अर्ध स्वचल गेट सिग्नल पर एजी मार्कर प्रकाशित होने का अभिप्राय क्या है? What is the meaning of illuminated AG marker in semi automatic gate signalling, gate signal. Semi automatic gate signal है तो उस पर यदि एजी मार्कर प्रकाशित हो रहा है तो उसका अर्थ क्या है? इसमें तीन तरह के होते हैं दोस्तों। एक है कि ए, ए मार्कर है, दूसरा है कि ए एजी मार्कर बुझा हुआ है, और इसमें अभी जो पूछा गया है कि एजी मार्कर प्रकाशित हो रहा है, और एक होता है कि दोनों भी बुझा हुआ है। इसमें तीनों तरह के क्वेश्चन उठते हैं। तो यहाँ जो क्वेश्चन है अर्ध स्वचल गेट सिग्नल पर एजी मार्कर प्रकाशित हो रहा है, इसका अभिप्राय क्या है? What is the meaning of illuminated AG marker on semi automatic gate signal. तो इसका जो आंसर है बी है, कांटे सेट है परंतु गेट खुला है अथवा खराब है। कांटे सेट है और लॉक है, कांटे जो है सेट किया गया है, लॉक किया गया है, लेकिन गेट खुला है या खराब है, यानी गेट जो है ओपन है। इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट लेंगे 57, अर्धस्वचल गेट सिग्नल पर एजी बुझा, एजी मार्कर है वो बुझा हुआ है और ए मार्कर प्रकाशित होने का अभिप्राय क्या है? What is the meaning of semi automatic gate signal when AG marker is existent extinguished and A marker is illuminated. तो इसका जो आंसर होगा इसका 57 का ए होगा, कांटे सेट एवं तालित और गेट जो है सड़क यातायात के लिए भी बंद कर दिया गया है और लॉक कर दिया गया है। Point set and locked and gate also closed and locked for road traffic. इसका आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 58, 58 अर्ध स्वचल गेट सिग्नल पर एजी तथा ए मार्कर बुझा होने का अभिप्राय क्या है? यानी यहाँ पर दोनों बुझा हुआ है। What is the meaning of semi automatic gate signal when the AG and A marker are distinguished. तो यहाँ पर जो आंसर है दोनों भी सेट नहीं है, कांटे भी सेट नहीं है, मतलब एजी का अर्थ यहाँ कांटे से है और ए का अर्थ यहाँ गेट से है, तो एजी और ए दोनों भी बुझा हुआ है, यानी यहाँ जो आंसर है कांटे सेट और लॉक नहीं है और गेट भी खुला या खराब है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 59, जब सिग्नल लगातार बॉबिंग फ्लिकरिंग हो रहा हो तो सिग्नल कौन सा संकेत प्रदर्शित कर रहा है या माना जाएगा? If the signal is continuously bobbing flickering the signal will be considered as. तो यह जो है अति प्रतिबंधित संकेत देता है, क्योंकि यहाँ पर जो सिग्नल है वह कोई संकेत नहीं दे रहा है, बार बार वह ऑफ हो रहा है, बार बार ऑन हो रहा है, कभी बुझ रहा है, कभी जल रहा है, इस तरह का बॉबिंग हो रहा है, फ्लिकरिंग हो रहा है, तो इसे अति प्रतिबंधित संकेत यानी समझा जाएगा कि वह डेंजर ही स्थिति है, इसलिए डेंजर स्थिति ही माना जाएगा। यानी यहाँ जो आंसर है डेंजर यहाँ नहीं है, इसलिए इसका जो आंसर होगा अति प्रतिबंधित, आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 60, रात के समय हाथ सिग्नल बत्ती में लाल रोशनी उपलब्ध ना हो तो खतरा संकेत किस प्रकार से बताएँगे? तो इसका if red light fails in hand signal how can exhibited danger signal in night. तो रात के समय हम कैसे प्रदर्शित करेंगे कि हम डेंजर सिग्नल बता रहे हैं? तो सफेद बत्ती को शरीर के सामने दाएँ बाएँ तेजी से हिला हिलाकर इसे जब प्रदर्शित किया जाएगा तो समझा जाएगा कि वह डेंजर सिग्नल बताया रहा है। Violently waving a white light horizontally across the body, इसका आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 61। जब कोई रोक सिग्नल न्यूनतम दृश्यता दूरी से दिखाई ना पड़े तो इसके संकेत को दोहराने हेतु कौन सा सिग्नल लगाया जाता है? When a stop signal is not visible from its minimum sighting distance, which signal is provided to repeat the aspect of the signal? तो इसके लिए क्या होता है, रिपीटिंग सिग्नल लगाया जाता है। और रिपीटिंग सिग्नल क्या करता है, जो आगे वाला सिग्नल रहता है उसका जो स्थिति है वही यह बताता है। तो यहाँ जो है रिपीटिंग सिग्नल, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 62। सिग्नल साइटिंग कमेटी में T I, L I, S I और डैश होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो इनके साथ और कौन कौन होते हैं? तो इनके साथ ही पी डब्ल्यू आई होते हैं, या तो और P W, P W I रहेंगे, इनके साथ वही होते हैं। Consist of T I, L I, S I and और एस आई होंगे या फिर एस आई की जगह पर पी डब्ल्यू आई होंगे। तो सिग्नल साइटिंग कमेटी में ये तीन लोग होते हैं, T I, S I, L I, और लास्ट में अगर एस आई नहीं है तो फिर पी डब्ल्यू आई होते हैं। चारों याद रखना है, T I, S I, L I और P W I. Next question लेंगे 63। आईबीएस कौन सी श्रेणी का स्टेशन माना जाता है? IBS is treated as which class of station. IBS जो है एक सी क्लास का स्टेशन होता है, लेकिन वह अनमैंड होता है, वह मैन वहां पर कोई नहीं रहता है, इसलिए इसे मानव रहित सी श्रेणी, अनमैंड सी क्लास स्टेशन कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका आंसर है, सी क्लास स्टेशन, मानव रहित C class station. Next question लेंगे 64। कॉलिंग ऑन सिग्नल ऑफ स्थिति में मिलने पर लोको पायलट को क्या निर्देश देता है? लोको पायलट को in off aspect, in off position which instruction is given by calling on signal to loco pilot. Loco pilot को क्या बताता है कि वह सतर्कतापूर्वक आगे बढ़ो और किसी भी अवरोध के पहले रुकने के लिए तैयार रहो। यहाँ पर है रुको, सतर्कतापूर्वक आगे बढ़ो, डी आंसर ऑप्शन इसका है। यहाँ पर इसके आगे है रुको, रुको, सतर्कतापूर्वक आगे बढ़ो और किसी भी अवरोध के पहले रुकने के लिए तैयार रहो। Stop and proceed cautiously, prepare to stop at any sort of obstruction. तो इसका आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 65। शंट सिग्नल किस रोक सिग्नल को छोड़कर किसी अन्य रोक सिग्नल के नीचे लगाया जा सकता है? तो इसका जो Shunt signal is placed below any stop signal except, सिर्फ एक सिग्नल ऐसा है जिसके नीचे नहीं लगाया जा सकता है, बाकी अन्य सिग्नलों के नीचे शंट सिग्नल को लगाया जा सकता है। तो यह प्रथम रोक सिग्नल के नीचे कभी भी नहीं लगाया जा सकता है। तो इसका जो आंसर है 65 का ऑप्शन बी प्रथम रोक सिग्नल, यानी प्रथम रोक सिग्नल के नीचे शंट सिग्नल नहीं लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 66, बुलावा सिग्नल ऑन स्थिति में कौन सा रोशनी देता है? Calling on signal shows which light in on condition. On condition में कोई भी रोशनी नहीं देता है, नो लाइट। नो लाइट जब कॉलिंग ऑन सिग्नल में कोई लाइट नहीं रहता है जब वह ऑन स्थिति में रहता है। इसका answer option D no light होगा। 67, यदि यदि सिग्नल खराब हो तो संबंधित कांटों को डैश माना जाएगा, क्या माना जाएगा? If the signal becomes defective related points will be treated as non interlock. Non interlock मान के उस कांटे पर गाड़ियों का संचालन किया जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, non interlock. Next question number 68, पटाखे की सामान्य उम्र कितने वर्ष है? What is normal life of detonators. Detonator जो है उसका जो उम्र होता है वह 5 इयर्स होता है, 5 साल के लिए वह होता है। इसका आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 69, परीक्षण करने के बाद पटाखे की आयु अधिकतम कितने वर्ष होती है? After testing what is the maximum life of detonator. तो इसे इसका जो आंसर है वह 8 इयर्स है। 3 बार वह उसको एक एक साल बढ़ाया जा सकता है, लेकिन टेस्टिंग के बाद ही, एक ही बार तीन, तीन साल नहीं बढ़ाया जा सकता है। एक बार जब 5 साल पूरा हो जाएगा तो उसे फिर से एक बार टेस्ट किया जाएगा, 1 साल बढ़ाया जाएगा, फिर 1 साल बढ़ाया जाएगा, फिर 1 साल बढ़ाया जाएगा, और अधिकतम उस लॉट का जो डिटोनेटर्स रहेगा उसे अधिकतम 8 इयर्स तक, यानी कि 5 साल खत्म होने के बाद 3 साल और बढ़ाया जा सकता है, उसके बाद उसका यूज नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर जो इसका है डी 8 इयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 70, which authority is given to pass signal at on. खराब सिग्नल को पास करने के ऑन स्थिति में पास करने के लिए डैश अधिकार पत्र दिया जाता है। तो खराब सिग्नल को पास करने के लिए यहाँ जो क्वेश्चन है थोड़ा गलत हो गया, T three nine three B, इसका जो आंसर है option B T three nine three B इसका आंसर होगा, और ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। जब सिग्नल खराब हो तो T six nine three B देकर गाड़ियों का संचालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 71, डैश का बचाव अंतिम रोक सिग्नल द्वारा किया जाता है।
Dash is protected by last stop signal. Last stop signal क्या करता है? अगले ब्लॉक सेक्शन का बचाव करता है। नेक्स्ट ब्लॉक सेक्शन में गाड़ी को प्रवेश को नियंत्रित करता है, इसलिए यहाँ ब्लॉक सेक्शन अहेड इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अगला ब्लॉक सेक्शन। नेक्स्ट लेंगे 72, गाड़ी को आईबीएस तक भेजने के लिए किससे लाइन क्लियर लिया जाता है? Line clear is obtained from which device to send the train up to the IBS? Track circuit, axle counter, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ट्रैक सर्किट या एक्सल काउंटर जो भी वहां पर लगाया जाता है उसके द्वारा लाइन क्लियर लिया जाता है। तो यहाँ जो आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, उपरोक्त दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 73, स्थिति बत्ती वाला शंट सिग्नल किसी रोक सिग्नल के नीचे लगा होने पर ऑन स्थिति में कौन सा रोशनी देता है? When position light shunt signal is placed below a stop signal, it shows which light at on condition. On condition में कोई भी रोशनी शंट सिग्नल के नीचे नहीं होता है जब वह शंट सिग्नल किसी एक स्टॉप सिग्नल के नीचे लगा होता है। तो इसका ऑप्शन डी आंसर होगा, नो लाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, समान स्थिति में आईबीएस कौन सा रोशनी दिखाता है? What is the normal aspect of IBS? सामान्य में वह लाल रोशनी दिखाता है, रेड और ग्रीन दो ही एस्पेक्ट उसके में होता है। तो यहाँ पर जब ऑन रहता है तो वह सिर्फ लाल रोशनी दिखाएगा। इसका आंसर ऑप्शन डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 75, बुलावा सिग्नल यानी कॉलिंग ऑन सिग्नल ऑफ स्थिति में हो तो कौन सा रोशनी दर्शाता है? Calling on signal shows which light in off condition. तो जब ऑफ होता है तो उसमें एक छोटा सा पीला बत्ती जलता है, छोटी पीली बत्ती जलती है, मिनिएचर येलो, यानी जब ऑफ किया जाता है सिग्नल को तो एक छोटी पीली रोशनी जलता है, जिसे सी ऑप्शन इसका आंसर होगा, छोटी पीली मिनिएचर येलो। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 76, बहुसंकेती सिग्नल व्यवस्था में, बहुसंकेती है यहाँ गलत हुआ है, बहुसंकेती सिग्नल व्यवस्था के सी क्लास स्टेशन पर कौन कौन से सिग्नल लगे होते हैं? In multi aspect signalling system which signal are provided at C class station. तो सी क्लास स्टेशन पर होम स्टार्टर नहीं रहता है, होम और डिस्टेंट ही रहता है। तो डिस्टेंट और होम सिग्नल ही उसका आंसर होता है, डिस्टेंट एंड होम। यहाँ जो आंसर ये है डिस्टेंट, इसको है distant and home, distant and home, दो ही सिग्नल होता है सी क्लास के स्टेशन पर, distant signal and home signal. ये आंसर ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 77, डबल डिस्टेंस होने पर डिस्टेंट सिग्नल समान स्थिति में कौन सी रोशनी दिखाता है? Normal aspect of distant signal where double distant signal is provided. तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाला जो सिग्नल रहेगा उसे डिस्टेंट कहा जाता है और उसके बाद जो रहता है एक और डिस्टेंट उसे इनर डिस्टेंट कहा जाता है। तो यहाँ डिस्टेंट को पूछा गया है, तो यहाँ पर दो पीला रोशनी उसमें नॉर्मल में रहता है। जब सिग्नल ऑन पोजीशन में रहता है तो वहां पर दो पीला संकेत इसमें देता है। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट लेंगे 78, एमएससीएलएस व्यवस्था में जब सिग्नल हो तो सिग्नल कौन सा संकेत दे रहा है माना जाएगा? Blank signal, blank signal, signal जब ब्लैंक हो, यहाँ पर लिखा है जब सिग्नल ब्लैंक हो, यहाँ पर आएगा ब्लैंक। जब सिग्नल ब्लैंक हो तो कौन सा संकेत माना जाएगा? Blank signal in MSCLS treated as अति प्रतिबंधित, यानी यह जो है बिल्कुल मोस्ट रेस्ट्रिक्टिव, मोस्ट रेस्ट्रिक्टिव का अर्थ है कि डेंजर स्थिति, यानी डेंजर स्थिति मानकर ही ड्राइवर आएगा, गाड़ी खड़ा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 79। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 79, यदि अग्रिम प्रस्थान सिग्नल खराब हो तो आईबीएस का और आईबीएस कार्य कर रहा हो तो स्टेशन मास्टर अग्नि अग्रिम प्रस्थान सिग्नल को ऑन में पार करने के लिए कौन सा प्राधिकार देगा और जिस पर प्राइवेट नंबर उसी स्टेशन का होगा। If the advance starter is defective and IBS is working, which authority shall be SM, which authority shall SM issue with private number of same station to pass the advance starter signal. तो यहाँ जो अथॉरिटी होगा वह T three nine three B होगा। यहाँ पर तीन कंडीशन बनता है दोस्तों, एक तो एडवांस स्टार्टर खराब है, दूसरा है कि एडवांस स्टार्टर और आईबीएस दोनों खराब है, और तीसरा है कि सिर्फ आईबीएस सिग्नल खराब है। तो तीनों पोजीशन में पूरी तरह से इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि पूरा सेक्शन एक ब्लॉक सेक्शन माना जाएगा। और जब एडवांस स्टार्टर खराब रहेगा तो स्टेशन मास्टर अपने स्टेशन का प्राइवेट नंबर देगा। एडवांस स्टार्टर और आईबीएस दोनों खराब होगा तो अगले स्टेशन का स्टेशन मास्टर का प्राइवेट नंबर जो लाइन क्लियर में मिलता है वह देगा। और सिर्फ अगर आईबीएस खराब है तो भी लाइन क्लियर में जो प्राइवेट नंबर मिलता, नंबर मिलता है वही उस पर लिखा जाएगा, T three nine three B issue किया जाएगा। यहाँ तीनों क्वेश्चन आएगा, आगे हम देखेंगे। इसका जो आंसर है B T three nine three B. Next question लेंगे एटी, यदि अग्रिम प्रस्थान सिग्नल तथा आईबीएस सिग्नल दोनों खराब हो तो स्टेशन मास्टर अग्रिम प्रस्थान सिग्नल तथा आईबीएस को ऑन में पार करने के लिए T three nine three B प्राधिकार पत्र देगा, जिस पर प्राइवेट नंबर किस स्टेशन के स्टेशन मास्टर का होगा। If the advance starter and IBS both are defective, SM shall issue T three nine three B authority with private number of which station to pass the advance starter signal and IBS in on position. तो इसमें अगले स्टेशन का जो स्टेशन मास्टर है उसका प्राइवेट नंबर लिखा जाएगा और वह गाड़ी का संचालन किया जाएगा। यहाँ जो आंसर होगा ऑप्शन बी, अगले स्टेशन का प्राइवेट नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 81, यदि अग्रिम प्रस्थान सिग्नल कार्य कर रहा हो तथा आईबीएस खराब हो तो स्टेशन मास्टर आईबीएस को ऑन में पार करने के लिए कौन सा प्राधिकार पत्र देगा और प्राइवेट नंबर किस स्टेशन मास्टर का होगा। तो यहाँ पर भी जो है 81 पूरा पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे। If the IBS defective and advance starter is working properly, which authority shall issue by SM with private number of which station to pass the IBS। तो इसमें भी अगले स्टेशन का स्टेशन मास्टर को जो प्राइवेट नंबर है वह लिखा जाएगा और टी सिक्स नाइन थ्री भी जारी किया जाएगा। जो आंसर इसमें ऑप्शन बी है वह इसका ऑप्शन होगा T six nine three B plus अगले स्टेशन मास्टर का प्राइवेट नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 82, जब एम ए सी एल एस में आगमन सिग्नल ब्लैंक हो तो पिछले स्टेशन से कौन सा प्राधिकार पत्र दिया जाएगा। जब ब्लैंक है in M A C L S system approach signal becomes blank, which authority will be issued from the station in rear. तो पिछले स्टेशन से क्या आंसर जारी किया जाएगा, तो यहाँ पर सिग्नल क्या है, ब्लैंक है, ब्लैंक है तो सिर्फ उसको सतर्कता आदेश जारी किया जाएगा, टी फोर जीरो नाइन दिया जाएगा, कॉशन ऑर्डर दिया जाएगा। यहाँ ध्यान रखना है T six nine three one, T six nine one oblique one नहीं दिया जाएगा, यहाँ पर सतर्कता आदेश दिया जाएगा क्योंकि सिग्नल आगे वाला ब्लैंक है, यानी बुझा हुआ है, उसमें कोई लाइट नहीं है, यानी वह डेंजर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 83, कांटे खराब होने पर संबंधित सिग्नल को क्या माना जाएगा। If point is defective concerning signal treated as, तो वह सिग्नल भी खराब माना जाएगा, उसे खराब मानकर गाड़ियों का संचालन किया जाएगा। यहाँ खराब है, खराब मानकर गाड़ियों का संचालन किया जाएगा। इसका answer option A defective signal माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 84, डिस्कनेक्शन और रिकनेक्शन का फॉर्म नंबर क्या है। What is the number of disconnection और रिकनेक्शन फॉर्म। तो इसका जो है S N T T three fifty one, तीन सौ इक्यावन नंबर याद रखना है। तो इसका ऑप्शन सी आंसर है S N T T three fifty one. Next question लेंगे 85, सी क्लास स्टेशन का होम सिग्नल खराब होने पर T three six nine three B अधिकार पत्र पर क्या लिखा जाएगा। What will be the what will be mention on T three six nine three B when the home signal of C class station is defective. Signal का नंबर लिखा जाएगा, स्टेशन अगले स्टेशन से प्राप्त प्राइवेट नंबर लिखा जाएगा, जारी करने वाले स्टेशन का नाम लिखा जाएगा। यहाँ तीनों जो ऑप्शन है वह सभी लिखा जाएगा। यहाँ ऑप्शन डी इसका आंसर है। और भी बहुत सारे कॉलम रहते हैं लिखने के लिए, तो यहाँ जो ऑप्शन तीनों दिया गया है वो तीनों लिखना मेंशन करना जरूरी है, इसलिए यहाँ आंसर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 86, इन एम व्यवस्था में शंट सिग्नल के बारे में क्या गलत है? What is wrong about the shunt signal in M तो इसका जो इसे अंतिम रोक सिग्नल पर लगाया जा सकता है। शंट सिग्नल अंतिम रोक सिग्नल पर लगाया जा सकता प्रथम रोक सिग्नल पर नहीं लगाया जा सकता है। यह एक सहायक सिग्नल है, यह भी सही है। इसे ऑन में पार करने के लिए टी एट ज़ीरो सिक्स जारी किया जाता है, यह भी सही है। यह ऑफ़ स्थिति में हरी रोशनी देता है। शंट सिग्नल में हरी रोशनी होता ही नहीं है, इसलिए यहाँ जो ऑप्शन डी है वह गलत है, यानी यह ऑफ़ स्थिति में हरी रोशनी नहीं देता है, यह इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 87 T three T three sixty nine one मिलने के बाद कांटों पर गति क्या रहेगी? After getting T three nine one authority what will be the speed of the train while passing on the points? तो पॉइंट के ऊपर पास कर रहा है तो उस समय जो है 15 के एम पी एच स्पीड होगा, 15 के एम पी एच। इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 88, रिपीटिंग सिग्नल ऑन स्थिति में कौन सा रोशनी दिखाता है? Repeating signal shows which aspect of in on position. तो इसमें एक पीला रोशनी होता है जो दिखाता है, रिपीटिंग सिग्नल को बताता है। और यहाँ पर जो आंसर बी है, ऑप्शन बी येलो, यही इसका आंसर है, पीला। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 89, डिस्टेंस सिग्नल डैश प्रकार का सिग्नल है। Distance signal is type of signal. यह एक अनुज्ञात्मक सिग्नल है, परमिसिव सिग्नल है, यह परमिशन देता है, ऑन में भी रहेगा तो उसे पार करने का परमिशन है, समझिए, तो इसलिए वह परमिसिव सिग्नल है, क्योंकि उसमें रेड लाइट नहीं रहता है, उसमें येलो लाइट रहता है। इसलिए थोड़ा सा हम अगर अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाएँगे तो हम बहुत सारे आंसर खुद कर सकते हैं। यह परमिसिव सिग्नल है, answer option B. Next question लेंगे, बुलावा signal is dash, calling on signal is क्या है? रोक सिग्नल है, अनुज्ञात्मक सिग्नल है, डुप्लीकेट सिग्नल है, सहायक सिग्नल। यह क्या है? एक सहायक सिग्नल है, एक सब्सिडरी सिग्नल है। Answer option D. Next question, अंतिम रोक सिग्नल का अभिप्राय किसी गाड़ी को ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश को नियंत्रित करने के लिए किया लगाए गए हैं। The last stop signal means the of a station controlling the entry of train into the next block section. तो इसको क्या है, एक फिक्स्ड रोक सिग्नल है और फिक्स्ड रोक सिग्नल के द्वारा इसे लगाया गया है जो अंतिम रोक सिग्नल के रूप में होता है। तो इसका जो आंसर ऑप्शन सी है, fixed stop signal. Next question लेंगे 92, फ्यूजी सिग्नल के स्थान पर किस सिग्नल का उपयोग किया जाता है? Which signal is use in place of fusee signal. पहले फ्यूजी सिग्नल का भी एक जो बारिश के समय यूज किया जाता था, तो फ्यूजी के जगह पर अभी जो आया है उसका नाम दिया गया है LED based tri colour flashing hand signal. LED based flashing tri colour flashing hand signal, इसका आंसर ऑप्शन सी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 93, जॉइंट सिग्नल इंस्पेक्शन का रिकॉर्ड किसके द्वारा रखा जाता है? पॉइंट एंड जॉइंट इंस्पेक्शन होता है जो हर तीन महीने में होता है। Record of joint signal inspection is maintained by whom, तो यह सिग्नल निरीक्षक के द्वारा इसको रिकॉर्ड को रखा जाता है और जो भी अधिकारी आते हैं उसे इसकी जांच करते हैं। इसका आंसर ऑप्शन सी सिग्नल निरीक्षक, सिग्नल इंस्पेक्टर के द्वारा इसको रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 94, जॉइंट सिग्नल इंस्पेक्शन कितने महीने के अंतराल में किया जाता है? तो joint signal inspection, joint signal inspection shall be carried out at the interval of how many months, तो यह तीन महीने में होता है। इसका आंसर ऑप्शन सी है, तीन माह, थ्री मंथ्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 95, यह मुंबई मंडल से है। मुंबई मंडल में थ्रू लाइन के सिग्नलों के खंभे का रंग कैसा होता है? तो on Mumbai division signal post of through line shall be identified by which colour, तो इसका जो आंसर है वह सिल्वर कलर होता है। ए आंसर ऑप्शन इसका है A silver colour. Next question लेंगे, मुंबई मंडल में धीमी लाइन के सिग्नलों के खंभे का रंग कैसा होता है? On Mumbai division signal post of slow line shall be identified by which colour, तो इसका जो आंसर है ब्लैक एंड व्हाइट होता है, काला और सफेद, या इसका आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 97, सिग्नल सामान्यतः लाइन के डैश और किस ओर बना लगाए जाते हैं? Which side of the line signal is located normally, तो नॉर्मली बाएं तरफ लगाए जाते हैं, लेफ्ट साइड में लगाए जाते हैं। इसका आंसर ऑप्शन बी है। लेकिन जब दाएं तरफ लगाया जाएगा तो स्पेशल इंस्ट्रक्शन के तहत सीआरएस का परमिशन लिया जाता है और उसके बाद दाएं तरफ भी सिग्नल लगाया जाता है। जहां ऐसी व्यवस्था नहीं हो कि बाएं तरफ लगाया जा सके तो वहां दाएं तरफ लगाया जाता है, लेकिन अनुमोदित विशेष अनुदेशों के अनुसार सीआरएस का परमिशन लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 98, डबल डिस्टेंस सिग्नल व्यवस्था में बाह्यतम सिग्नल को क्या कहते हैं? Outer most signal in double distance signal territory is called, तो जो सबसे बाहरी रहता है उसे डिस्टेंट सिग्नल कहते हैं। सी आंसर होगा डिस्टेंट, और उसके बाद जो दूसरा डिस्टेंट रहता है उसे इनर डिस्टेंट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 99, 99 डबल डिस्टेंस सिग्नल व्यवस्था में बाह्यतम सिग्नल का खंभा किस रंग से रंगा होता है? बाह्यतम सिग्नल हो या फिर इनर वाला हो, दोनों का सेम ही रहता है। यहाँ पर सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए ऐसा दिया गया है, कलर सेम ही रहेगा, येलो और ब्लैक पट्टी रहेगा, येलो और ब्लैक पट्टी दोनों सेम रहेगा। In double distance signalling outermost signal post is painted with which colour, तो यहाँ पर जो आंसर है ऑप्शन बी काला पीला, ब्लैक एंड येलो स्ट्रिप से उसे लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 100, अनुमोदित विशेष अनुदेश के अधीन एमएसीएलएस में डिस्टेंट सिग्नल पिछले स्टेशन के किस सिग्नल के साथ समायोजित किया जा सकता है, यानी उस किसके साथ उसको जोड़ा जा सकता है, ज्वाइंट किया जा सकता है। Under approved special instruction distant signal can be adjusted with which signal of rear station in MACLS, तो पिछले स्टेशन के जो लास्ट स्टॉप सिग्नल है, अंतिम रोक सिग्नल है, उसके साथ इसे समायोजित किया जा सकता है, उसके साथ इसे जोड़ा जा सकता है। इसका जो आंसर है ऑप्शन सी, अंतिम रोक सिग्नल। आज हमने 51 से लेकर 100 तक 50 क्वेश्चन लिया है और यह बहुत ही उपयोगी क्वेश्चन है, बहुत ही आपके परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। कृपया इन्हें अच्छी तरह से पढ़ें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करें ताकि और भी जो कुछ हम वीडियो लेकर आएँ वो आपको सबसे पहले मिले, और आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह पहुंच सके। और साथ ही कमेंट भी अवश्य करें, अगर कुछ आपको गलती नजर आ रहा है तो भी बताएं, मैं उसे सुधारने का भी कोशिश करूंगा। और आपको किस तरह का और वीडियो चाहिए वो भी बताइए, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।